हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास वन कंप्यूटर के चैप्टर सिक्स पेंट के टॉपिक पेंट विंडो के बारे में पढ़ेंगे। देखो पेज नंबर है फिफ्टी थ्री। हम स्टार्ट पेंट पढ़ चुके थे, तो हम कैसे पेंट प्रोग्राम को ओपन करेंगे, कौन कौन से स्टेप्स को फॉलो करके, तो आज हम पेंट विंडो के बारे में पढ़ेंगे। देखो जब पेंट विंडो कंप्यूटर के मॉनिटर पर ओपन हो जाएगा देन हम पेंट कर सकते हैं। तो पेंट विंडो का प्रोग्राम ऐसा दिखता है। तो पेंट विंडो में क्या-क्या होता है, एक फाइल टैब होता है, ऐसे कॉर्नर में एक फाइल टैब होता है, क्विक एसेस टूल बार होता है, देखो ये सारे हैं क्विक एसेस टूल बार। एक टाइटल बार होता है, इसको टाइटल बार कहते हैं, जो यहाँ पर अनटाइटल्ड पॉइंट पेंट लिखा हुआ है, सॉरी पेंट लिखा हुआ है, ये टाइटल बार है। ये रिबन है, रिबन में कलर्स आते हैं, साइज, शेप्स, ब्रशेस और लेटर्स, देन पेंसिल, इरेजर, ये सारे आते हैं। और पेस्ट और select, home, clipboard, image, tools, ये सारे आते हैं रिबन पर। और ये है ड्राइंग एरिया, यहाँ पर ड्राइंग करते हैं, करते हैं। जो भी पिक्चर्स आपको ड्रॉ करना है तो आप ये ड्राइंग एरिया में आप ड्रॉ कर सकते हो। और ड्रॉ करने के बाद आप कलर भी कर सकते हो। ये यहाँ पर जो रिबन में जो कलर्स हैं तो कलर्स, कलर भी आप कर सकते हो। तो ये सारे हैं पेंट विंडो का part, file tab, quick access tool bar, title bar, ribbon, drawing area. और यहाँ पर देखो तीन ठो सिंबल है, एक माइनस की तरह, ये है मिनिमाइज और ये है मैक्सिमाइज और ये है क्लोज। तो अगर हम मिनिमाइज करेंगे तो ये पेंट का प्रोग्राम छोटा हो जाता है और मैक्सिमाइज करने से इसे बड़ा हो जाता है और क्लोज को क्लिक करने से ये क्लोज हो जाता है, ये प्रोग्राम क्लोज हो जाता है पेंट का प्रोग्राम। तो ये तीनों भी होते हैं। तो ये है पेंट का window. The main parts of paint window are given below. तो इसके बारे, बारे में हम और एक क्ला-, क्लास में पढ़ेंगे, तो इसको याद करना क्या-क्या होता है पेंट विंडो में। File tab, quick access tool bar, title bar, ribbon और ड्राइंग एरिया।